वेलो वेल्कम टू आर सेल ट्यूटर प्लीज दू सब्सक्राइब टू आर चैनल एंड प्लीज दू लाइक आर वीडियो थेंक यू अले फ्रेंड जन वेलकम बैक और अब इस लेक्चर के अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं आर्डर लिस्ट के बारे में डीटेल में जो है वो रीड आउट करेंगे कि आर्डर लिस्ट बिसिकली बनती कैसे है और इसके अंदर क्या क्या फैसिलिज जहां वो आपके पास मौजूद है आर्डर लिस्ट बनाते हुए तो हमारा जो लास्ट लेक्चर ता इसको मैं अभी यहीं पर क्लोस करता हूं और एक नहीं फाइल बनाता हूं और इसको हम लोग से इसका नाम देंगे ठीक है और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे एक और लिस्ट बनाएंगे और इसके अंदर हम लोग list of items बनाएंगे और हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे different languages के नाम लिखेंगे जैसे कि हमारे पास HTML, CSS, PHP, JavaScript, jQuery, अब यह जो list of items है मैं आपको इसमें दो तरीके दिखाऊंगा आज के किस तरीके से list of items हैं वो काम करती है और फिर हम इसके बाद लिखेंगे ASP.net फिर हम डालेंगे इसके अंदर C Sharp फिर हम डालेंगे इसके अंदर Java फिर इसमें डालेंगे हम लोग C++ और इससे पहले हम लोग डालेंगे यहाँ पर Bootstrap उसके बाद हम लोग डालेंगे यहाँ पर WordPress Xamarin Xamarin के spelling मुझे याद नहीं है इसको फिलाल मैं यह क्लोस करता हूँ और मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ इसके अंदर और वो यह है जैसे कि अगर मैं इसको रिफ्रिश करूँ तो अभी आपको यहाँ पर आप देख रहे होंगे अपके एक complete ordered list जो है वो यहाँ पर आपके पस display हो रही है ठीक है अब मैं यहाँ पर एक चीज करता हूँ जैसे कि मैं यहाँ एक paragraph बनाता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ वेब बेज्ट लैन्वेज़िस ठीक है यह हो गया मेरे पास अब इन दोनों को मैं अलग करूँगा यानि के मेरे पास क्या है वेब बेज्ट लैन्वेज़िस और application development languages application development languages ठीक है अब इन दोनों को मैंने डिफ्रेंट शेट कर दिया है यहाँ पर ठीक है इसको सेफ करता हूँ और फिर मैं चलता हूँ अपने code की तरफ में आ गया ठीक है अब इन दोनों को मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसको मैं एक काम करूँगा है और इसको भी h3 करूँगा ठीक है उसके बाद मैं इसको करूँगा h3 और इसको भी मैं करूँगा h3 कि ऊстиने अजब घएव खाई में में हूँ एओर एदुगा है और इसको भी हूँ झाल